तो हेलो दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है ganeshayyy world के इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों हमारे व्हाट्सएप नंबर से भी जुड़ें, आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो बिल्कुल हमारे साथ साझा कर सकते हो बेझिझक। तो आज की जो वीडियो है, तो आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं दोस्तों निरक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो क्वेश्चन आपका ऐसे नहीं बनेगा, क्वेश्चन पूरा आपका बनता है विद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। ये हमारा आज का टारगेट क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप दोस्तों पिछली वीडियोस में विद्युत द्विध्रुव समझ चुके हो, विद्युत द्विध्रुव जान चुके हो, समझ रहे हो ना। विद्युत द्विध्रुव आपने समझ लिया, जान लिया। तो अब विद्युत द्विध्रुव से रिलेटेड आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है और हमें निरक्षीय स्थिति में अब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है विद्युत द्विध्रुव के कारण। तो मेन टारगेट हमारा क्या है, विद्युत द्विध्रुव। तो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन क्या है, विद्युत द्विध्रुव बनाओ, ठीक है। तो हमने क्या किया, हमने क्या माना कि दोस्तों हमने ये माना कि जो ए बी आपका एक है, ये आपका एक विद्युत द्विध्रुव है। हमने ये मान लिया कि जो ए बी है ये आपका एक विद्युत द्विध्रुव है। ए और बी को हम यहाँ पर लिख दे रहे हैं, ये ए हुआ और ये हुआ बी। हमने ये मान के रखा है ए बी क्या है, एक विद्युत द्विध्रुव है, ठीक है। जिस पर हमने क्या रख दिया, माइनस क्यू और प्लस क्यू आवेश रख दिया, माइनस क्यू और प्लस क्यू आवेश रख दिया, क्लियर। और <coughs> इनके जो बीच की अल्प दूरी है, उस बीच की अल्प दूरी को हम क्या मानते हैं, टू एल। तो ये हमने क्या मान लिया, टू एल मान लिया, ठीक है। अब एक चीज आपको पता है कि अक्षीय और निरक्षीय, देखो हमने पिछली वीडियो में अक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की थी, नहीं देखा तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हो। तो आज हमारा निरक्षीय स्थिति है। तो मैंने आपको पता बताया था कि ये आपके दो अक्ष होते हैं, एक अक्षीय और एक अक्षीय। तो मैंने आपको बताया था ये जो आपका होता है अक्ष, ये आपका क्षैतिज अक्ष है, और क्षैतिज अक्ष आपका कौन सा होता है, ये आपका अक्षीय होता है। क्या होता है, अक्षीय या फिर आपका अनुदैर्ध्य होता है। क्या होता है, अनुदैर्ध्य। बट आपका ये जो लंबवत अक्ष आपको दिख रहा है, ये लंबवत अक्ष आपका निरक्ष होता है। क्या इसको हम निरक्षीय भी बोलते हैं, ठीक है। इसको कौन सी स्थिति बोलते हैं, निरक्षीय स्थिति भी हम इसको बोलते हैं, है ना। तो आपसे ध्यान रखना कि जो निरक्षीय स्थिति होती है वो कहाँ होती है, लंबवत होती है, या तो आपकी ऊपर होगी या आपकी नीचे होगी। निरक्षीय स्थिति हमेशा क्या होती है, लंबवत होती है। क्लियर हुआ। तो हमारा जो क्वेश्चन है वो क्या है, विद्युत द्विध्रुव के कारण कौन सी स्थिति में, निरक्षीय स्थिति में, है ना। तो निरक्षीय स्थिति या तो ऊपर होगी या तो नीचे होगी। क्लियर। तो हम क्या करते हैं दोस्तों, जो आपका विद्युत द्विध्रुव है इसके हम केंद्र ओ से, ये हमने मान लिया इसका केंद्र क्या है, ओ है। इसके केंद्र जो ओ है, इस केंद्र ओ से हम आर दूरी पर, कितनी दूरी पर, आर दूरी पर, ये रहा हमारा आर दूरी, ठीक है, ये हमने रही कितनी दूरी मान ली, आर दूरी, ठीक है। इस आर दूरी पर हम क्या करते हैं, एक बिंदु हम मान लेते हैं P। क्या मान लेते हैं, P हम मान लेते हैं, ये हमने मान लिया P, ठीक है। इस P पर हमें क्या करना है, विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता है वो E जो है उसकी हमें क्या करना है, गणना करनी है। क्या करनी है, गणना। अब देखो, आप ये चीज जानते हो कि जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो किसी एक आवेश के कारण निकलती है, या तो प्लस के कारण या तो माइनस के कारण, है ना। बट हमारे पास यहाँ दो ही आवेश हैं, एक प्लस और एक माइनस, है ना। और प्लस के कारण आपको पता है अलग निकलेगी और माइनस आवेश के कारण आपको अलग निकलेगी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, आप जानते हो, है ना। तो आप क्या कर रहे हो, बिंदु P पर आपको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E की गणना करनी है। आपको किसकी गणना करनी है, E की गणना करनी है। तो आप क्या करोगे, पहले प्लस क्यू आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करोगे और फिर माइनस के कारण करोगे और फिर टोटल रहेगा उसका एवरेज करके हम ई निकाल देंगे, ऐसा करेंगे, है ना। तो पहले हम डायग्राम को तैयार करेंगे और डायग्राम को आपको समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। चलो, बिंदु P पर हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई की गणना करनी है, क्लियर है। अब प्लस क्यू के कारण अलग होगी तो वो क्या होगी आप देखो, तो मान लेते हैं जो आपका प्लस क्यू है, इस प्लस क्यू आवेश के कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो हम ये मान लेते हैं कि क्या है, E one है। क्या है, E one. तो ये हमने मान ली E one, क्या मान ली, E one मान ली, ठीक है। और इस E one की जो दिशा होगी वो कौन सी दिशा होगी, B से P की ओर, है ना, क्योंकि ये देखो एरो आपका कहाँ की ओर लगा है, बाहर की ओर लगा है, मतलब B से कहाँ की ओर है, P की ओर, बाहर की ओर है, क्लियर। अब ये बाहर की ओर है प्लस के कारण, तो माइनस के कारण कहाँ की ओर होगी, अंदर की ओर होगी, क्योंकि ये प्लस के कारण जब बाहर की ओर है तो माइनस के कारण अंदर की ओर होगी, क्योंकि अपोजिट होता है, ठीक है। तो इसी प्रकार अगर हम माइनस क्यू आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता देखें तो माइनस क्यू आवेश के कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी वो हम मान लेते हैं क्या है, ई टू है, क्या है, ई टू है, है ना। तो ये हमने मान लिया ई टू है, क्या है, ई टू, क्लियर। बट इसकी दिशा कहाँ की ओर होगी, अंदर की ओर होगी। क्या होगी, अंदर की ओर होगी, मतलब P से A की ओर होगी, ठीक है। ये आप वेक्टर लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये आपकी सदिश राशि है, ठीक है। चलो अब यहाँ पर आप देखो, थोड़ा सा आप समझना यहाँ पर चीज़ों को क्लियर करना, ठीक है। अब देखो हमारा ये कोई अक्ष नहीं है, अक्ष हमारे इस टाइप के होते हैं सीधे, तो ये हमारा कोई अक्ष नहीं है और ये भी हमारा कोई अक्ष नहीं है। अगर हम इस बिंदु P पर अक्ष की बात करें तो अक्ष आपका या तो ये होगा या आपका अक्ष ये होगा, आपके अक्ष यही होंगे। ये आपका लंबवत होगा और ये आपका क्षैतिज होगा, अक्ष आपके ये दो होंगे, अक्ष आपके दो होंगे, ठीक है। तो आपको देखो अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो E है ये भी नहीं है और E2 भी नहीं है, अक्ष पर तो नहीं है, अक्ष पर होती तो या तो यहाँ होती और या तो यहाँ होती, है ना।
तो अक्ष पे नहीं है और हमें अक्ष पर ज्ञात करना है। हमें कहाँ पर ज्ञात करना है? अक्ष पर ज्ञात करना है और ये अक्ष पर है नहीं। तो हम एक्चुअल में करेंगे क्या दोस्तों, ये आपका बिंदु P है, हम क्या करेंगे कि ये जो आपकी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो E1 है और ये आपकी जो E2 है, इनको अक्ष पर लेकर आएंगे। कहाँ पर लेके आएंगे? अक्ष पर लेके आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मान लो ये आपका थीटा कोण बना रहा है और ये भी कितना कोण बना रहा है? थीटा कोण बना रहा है। क्लियर हुआ? तो हम इन दोनों को क्या करेंगे मेरे भाई, अक्ष पर लेके आएंगे। कहाँ पर? अक्ष पर। चित्र आप समझ गए तो सारी चीज़ें आपकी आसान हो जाएंगी, आप बिल्कुल टेंशन मत लेना। चित्र आपको समझना है बहुत अच्छे से, सारी चीज़ें बिल्कुल आसान हो जाएंगी। क्लियर? चलो, तो इनको हम क्या करेंगे, अक्ष पर लेके आएंगे। तो मेरे भाई देखो, अक्ष पर हम लेके आएंगे तो ये भी अक्ष है, यहाँ भी ये आ सकता है और ये यहाँ भी आ सकता है, और इसको यदि अक्ष पे लेके जाएंगे तो ये यहाँ भी जा सकता है और ये यहाँ भी जा सकता है, क्योंकि आपका ये भी अक्ष है और ये भी अक्ष है, दोनों अक्ष हैं। तो किसकी ओर ले जाएं, इस अक्ष की ओर ले जाएं या फिर इस अक्ष की ओर ले जाएं। ये आपका वाई अक्ष है, ठीक है, ये आपका एक्स अक्ष है, तो किस ओर ले जाएं, है ना। तो आपको एक चीज़ याद रखना है मेरे भाई, एक चीज़ आपको ये चीज़ याद रखनी है कि अक्ष यदि आप क्षितिज अक्ष पर ले जाते हो, कौन से अक्ष पर ले जाते हो, ये आपका क्षितिज अक्ष है, क्षितिज अक्ष पर ले जाते हो तो कोई जो आपका जिसको ले जाते हो तो क्षितिज अक्ष पर वो कॉस थीटा बनाती है। क्या? कॉस के साथ जाती है, कॉस कोण बनाती है, ठीक है। और लेकिन आपको पता, देखो कॉस जो है ना वो आपका अक्ष है, या फिर हम ऐसा बोले क्षितिज अक्ष को प्रदर्शित करता है। जो कॉस है वो किसको प्रदर्शित करता है? क्षितिज, क्षितिज अक्ष को प्रदर्शित करता है। बट जो लंबवत अक्ष है, इस लंबवत अक्ष को कौन प्रदर्शित करता है? साइन। कौन प्रदर्शित करता है? साइन। तो ये चीज़ याद रखना, क्षितिज को कौन प्रदर्शित करता है? आपका कॉस, है ना, क्योंकि कॉस का आपको सूत्र ही पता है, आधार बटे कर्ण। क्या होता है? आधार बटे कर्ण, मतलब ये क्षितिज को प्रदर्शित करता है। और ये जो है ना आपका साइन का क्या होता है? लंब बटे कर्ण। क्या होता है? लंब बटे कर्ण, मतलब ये आपका लंब को प्रदर्शित करता है। क्लियर हुआ? तो ध्यान रखना इन चीज़ों को। देखो तो इसको पहले हम E1 की बात कर रहे हैं, तो E1 को एक बार हम यहाँ भी लेके आएंगे और E1 को एक बार हम यहाँ भी लेके आएंगे। जब E1 को हम यहाँ लेके आएंगे तो यहाँ पर E1 जो है वो क्या बना देगा? E1 cos theta. समझ रहे हो ना, समझ रहे हो ना चीज़ों को, चीज़ों को आपको समझते हुए चलना है। तो E1 को जब हम इधर लाएंगे तो क्या बन जाएगा, कौन? E1 cos theta, और इसका जो दिशा होगी वो होगी बाहर की ओर। और जब हम इसको इधर लेके जाएंगे तो यहाँ पर एक सेकंड इसको हटाता हूँ, जब इसको मैं यहाँ लेके आऊँगा तो इसकी दिशा कहाँ की ओर होगी? बाहर की ओर होगी, ठीक है। और यहाँ पर आके क्या बनाएगा ये? E1 sine theta. Clear, क्योंकि कोण आपका थीटा है। चलो अब E1 की बात खत्म। अब हम क्या करेंगे, E2 को पकड़ेंगे। तो E2 को हम जब पकड़ के इधर लेके जाएंगे तो इसकी दिशा यहाँ बाहर की ओर है, तो ये पकड़ के यहाँ जाएंगे तो इसकी दिशा यहाँ भी क्या होगी, बाहर की ओर होगी। तो ये यहाँ जाएगा तो क्या बन जाएगा, E2 Cos theta, E two cos theta, समझ गए ना। ये आपका यहाँ से ये वाला हटा दो। अब थोड़ा सा सेपरेशन बना देना, क्योंकि अब अच्छे से आप सम, पेन से लिखोगे, यहाँ मोटा पेन है तो थोड़ा सा दिक्कत हो रही है, ठीक है। चलो ये इधर आ गया, इसकी दिशा भी कहाँ की ओर है, बाहर की ओर है। अब इसको एक बार पकड़ के यहाँ लेके आएंगे, तो जब इसको पकड़ के यहाँ लेके आएंगे तो इसकी दिशा कहाँ की ओर होगी, नीचे की ओर। और ये क्या हो जाएगा आपका ई टू साइन थीटा, क्योंकि लंबवत अक्ष पे क्या आएगा, साइन आएगा। क्लियर आ गया ना, कोई दिक्कत? तो देखो आप लंबवत अक्ष पे देख रहे हो तो ई वन की दिशा कहाँ की ओर है, ऊपर की, और ई टू की दिशा कहाँ की ओर है, नीचे की। बट इस अक्ष पे देखें, क्षैतिज अक्ष पे, तो ई वन और ई टू जो है दोनों की दिशाएं क्या है, समान है, ये भी इसकी ओर, ये भी इसकी ओर। क्लियर हुआ? तो ये जो है ना टोटल आपका डायग्राम बन गया। और अब यदि आपका डायग्राम बन चुका है ना, तो अब आपकी जो चीज़ें हैं बिल्कुल हो गई आसान, क्योंकि डायग्राम को ही बहुत अच्छे से आपको समझना जरूरी है, ठीक है। डायग्राम समझ गए मतलब सब कुछ समझ गए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर? तो हमने क्या किया था, ए बी एक विद्युत द्विध्रुव माना था, जिस पर हमने माइनस क्यू और प्लस क्यू आवेश को रखा था, और इनके बीच की दूरी क्या मानी थी हमने, टू एल। इसके केंद्र ओ से आर दूरी पर हमने एक बिंदु पी मान लिया था, जिस पर हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो है ना E, sorry sorry E vector की हमें क्या करनी थी, गणना करनी थी, ठीक है। अब इसके लिए हमने क्या किया, प्लस क्यू के कारण ई वन निकाला, माइनस के कारण क्या निकाला, ई टू निकाला। बट ये दोनों चीज़ें अक्ष पर नहीं थी, तो हम क्या किया, इनको अक्ष पे लेके आए। तो क्षैतिज अक्ष पे कौन आता है, कॉस, और लंबवत पे कौन आता है, साइन आता है। तो इस टाइप से हमने ये कर लिया, कोई दिक्कत है? चलो अब जो है ना इसकी हम हल्की सी थ्योरी लिख देंगे। तो हल्की सी थ्योरी में आपको क्या लिखना है, क्या लिखना है, माना ए बी एक विद्युत द्विध्रुव है जिस पर माइनस क्यू और प्लस क्यू आवेश रखा गया है तथा इनके बीच की दूरी टू एल है। That's all. Clear? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं ना। तथा विद्युत द्विध्रुव के केंद्र ओ से आर दूरी पर, कितनी दूरी पर, आर दूरी पर एक बिंदु P लिया गया है जिस पर हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E की गणना करनी है। क्लियर? यही करना है ना। अब डायरेक्ट हम E की गणना नहीं कर सकते, तो पहले प्लस के कारण निकालेंगे फिर माइनस के कारण निकालेंगे, ठीक है। तो अब आप क्या लिख रहे हो, अब आप क्या लिख रहे हो, समझो चीजों को, समझो इधर। क्लियर है, ये थ्योरी आप समझ गए ना। चलो तो यहां पर आप लिखोगे, क्या लिखोगे, यहां पर लिखोगे प्लस क्यू आवेश, प्लस क्यू आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। जानते हो कि जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है इसका सूत्र क्या होता है, ई बराबर one upon four pi epsilon zero Q upon R square, ये होता है, ठीक है। तो हमें प्लस क्यू के कारण निकालना है और ध्यान रखना ये चीज़ हम परिमा-, परिणामी निकालेंगे, ठीक है, ठीक है, परिमाण लेकर ये चीज़ हम निकालेंगे तो सब कुछ हमें पॉजिटिव लेना है, ठीक है। चलो, तो प्लस क्यू के कारण क्या है आपकी ई वन है, ठीक है, तो ये आपने लिख दी ई वन बराबर one upon four pi epsilon zero. अब plus Q upon R square, plus Q upon R square, R square क्या है, दूरी है, बट प्लस क्यू से पी के बीच की दूरी क्या है, क्या है, बी और पी, क्या है, बी पी है, तो यहाँ पर आपको दूरी लिखना है क्या, बी पी है ना, स्क्वायर, तो ये स्क्वायर, इसको दे देना समीकरण नंबर एक, है ना। प्लस क्यू आपको प्लस नहीं शो करना है क्योंकि हम परिणाम ही निकाल रहे हैं तो सब कुछ प्लस ही होगा, है ना, हमें यहाँ प्रदर्शित करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब ये बताओ समीकरण एक, हमने ये बताया ई वन की दिशा क्या है, बाहर की ओर है, आप देख रहे हो, तो बी से पी की ओर है, तो आप लिख दोगे क्या, बी पी वेक्टर दिशा में, क्लियर। चलो अब आपने प्लस क्यू के कारण निकाल ली, इसी टाइप से आप क्या निकालोगे, माइनस क्यू के कारण निकालोगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर लिख दोगे माइनस क्यू आवेश के कारण, माइनस क्यू आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है। चलो अब ये परिणामी ये भी निकालोगे तो देखो आप प्लस के कारण क्या है, इधर की ओर है, तो माइनस के कारण देखो प्लस के कारण बाहर की ओर है तो माइनस के कारण कहाँ की ओर है, अंदर की ओर है, ठीक है। तो ये आपकी क्या हो जाएगी ई टू। अब यहाँ वेक्टर भी लगा सकते हो क्योंकि ये सदिश राशि है, तो one upon four pi epsilon zero, ठीक है, माइनस क्यू और आर नहीं आएगा क्योंकि दूरी क्या है इसकी ए और पी है, तो ये क्या हो जाएगी ए पी स्क्वायर। अब ये माइनस सो मत करना, माइनस सो इसलिए नहीं करना क्योंकि हम परिणाम ही ले रहे हैं और परिणाम मतलब परिमाण लेकर ले रहे हैं, तो परिमाण में हर चीज़ कैसी होती है, धनात्मक, तो इसको आपका कर देना समीकरण नंबर दो। इसकी दिशा क्या है, पी से ए की ओर है, अंदर की ओर है ना, तो आप क्या लिख दोगे पी ए वेक्टर दिशा में, क्लियर। तो ये हमारे ई वन और ई टू के मान निकल कर आ चुके हैं, बट मेरे भाई आपको ई वन और ई टू नहीं निकालना, आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है ई। क्या निकालना है, ई, समझ रहे हैं ना, ठीक है। अब थोड़ा सा चीज़ों को समझो। आप देख रहे हो अगर हम इसकी बात करें तो ये आपका एक क्या बन गया, समबाहु त्रिभुज बन गया, और समबाहु त्रिभुज में प्रत्येक भुजा कैसी होती है, बराबर होती है। अब प्रत्येक भुजा बराबर होती है तो ये जो आपको भुजा दिख रही है ये वाली भुजा इसके बराबर होगी, मतलब जो आपका बीपी है वो एपी के बराबर होगा। बीपी किसके बराबर होगा, एपी के बराबर होगा। तो आप यहाँ पर लिख दो किंतु बीपी बराबर क्या होगा, एपी।
ए पी होगा। बी पी बराबर क्या होगा? ए पी होगा, है ना। ये और ये आपस में बराबर होंगे। जब ये और ये आपस में बराबर हैं, ये और ये आपस में बराबर हैं, तो यहाँ पर आप देखो कि आप देखो यहाँ पर ई वन जो दिख रहा है और ये आपको ई टू दिख रहा है। ई वन देखो one upon four pi epsilon zero Q upon V P square, और ई टू क्या दिख रहा है? One upon four pi epsilon zero A P square. ये बी पी है और ये पी है, ठीक है। अब यदि मैं बी पी की जगह ए पी रख दूं, बी पी की जगह क्या रख दूं? ए पी रख दूं। बी पी की जगह देखो बी पी और ए पी क्या है? बराबर है। एक सेकेंड, बी पी और ए पी आपस में क्या है? बराबर है। तो बी पी की जगह मैं ए पी रख दूं तो ये और ये आपस में बराबर हो जाएंगे क्या? बी पी की जगह मैं ए पी रख देता हूं तो यहाँ ए पी स्क्वायर हो जाएगा और ये पी स्क्वायर है, तो ये दोनों आपस में कैसी हो जाएंगी? बराबर हो जाएंगी, हो जाएंगी कि नहीं? ठीक है। तो यदि या फिर हम ऐसा बोलें, किंतु जब बी पी बराबर क्या है? ए पी है, तब क्या हो जाएगा? तब ई वन बराबर क्या हो जाएगा? ई टू हो जाएगा। ई वन बराबर क्या हो जाएगा? ई टू हो जाएगा। क्लियर है इतना चीज़ है? चलो कोई दिक्कत नहीं है। अब हम चीज़ों को आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। तो ई वन और ई टू हम निकाल चुके हैं, ओके। हमें क्या निकालना है? ई। क्या निकालना है? ई, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे? एक लाइन लिखोगे, अब बिंदु P पर परिणामी तीव्रता के दो घटक, दो घटक प्राप्त होते हैं। बिल्कुल होते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखो यहाँ पर बिंदु P पर परिणामी तीव्रता हमें जो E निकालनी है, इसके दो घटक प्राप्त हो रहे हैं, एक आपका ऊर्ध्वाधर मतलब लंबवत और एक आपका ये क्षैतिज, दो घटक प्राप्त हो रहे हैं, तो एक ऊर्ध्वाधर और एक क्षैतिज, ठीक है। तो दो घटक प्राप्त होते हैं, जिसमें आप फर्स्ट आपको क्या प्राप्त हो रहा है? ऊर्ध्वाधर, ऊर्ध्वाधर घटक में, ऊर्ध्वाधर घटक में परिणामी तीव्रता, ठीक है। ऊर्ध्वाधर घटक में हम कौन सी तीव्रता निकाल रहे हैं? परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाल रहे हैं। तो देखो आप इधर ऊर्ध्वाधर घटक में ई वन साइन थीटा ऊपर की ओर है और ई टू साइन थीटा कहाँ की ओर है? नीचे की ओर। ये ऊपर की ओर और ये नीचे की ओर, और ये दोनों ई वन और ई टू आपस में कैसी हैं? बराबर हैं। अब ये ऊपर की ओर है और ये नीचे की ओर है, देखो दोनों बराबर हैं और कैसी हैं? विपरीत हैं। अब दोनों बराबर हैं और विपरीत हैं तो क्या करेंगे? एक दूसरे का प्रभाव ये नष्ट कर देंगे। एक दूसरे का प्रभाव क्या कर देंगे? ये नष्ट कर देंगे, क्योंकि ये ऊपर की ओर है और एक ये नीचे की ओर है, तो ये एक दूसरे का प्रभाव क्या कर देंगे? नष्ट कर देंगे। मतलब ऊर्ध्वाधर घटक में आपको जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो ई है, उसकी वैल्यू आपको कितनी मिलने वाली है? जीरो मिलने वाली है। क्या मिलने वाली है? जीरो मिलने वाली है, क्योंकि ये ऊपर की ओर ये नीचे की ओर एक दूसरे का प्रभाव नष्ट कर देंगे, ठीक है। तो आप इसमें एक लाइन लिखोगे, आप इसमें क्या लिखोगे? एक लाइन लिखोगे, और वो लाइन आपकी क्या होगी? वो लाइन आपकी क्या होगी? ऊर्ध्वाधर घटक में, ऊर्ध्वाधर घटक में ई वन साइन थीटा व ई टू साइन थीटा एक दूसरे एक दूसरे के विपरीत, एक दूसरे के बराबर, एक दूसरे के बराबर व विपरीत हैं, जिससे यह एक दूसरे का, एक दूसरे का प्रभाव नष्ट कर देंगी देंगी, ठीक है, कर देंगी, है ना, क्योंकि ई वन ऊपर की ओर, ई टू नीचे की ओर, है ना, तो एक दूसरे का प्रभाव नष्ट कर देंगी। अतः आपको क्या मिलेगा, ई बराबर क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। मतलब ऊर्ध्वाधर घटक में आपको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता नहीं मिलने वाली, नहीं मिलने वाली। क्लियर हुआ, कोई दिक्कत है? चलो अब आपको क्षैतिज घटक में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता मिलेगी, ठीक है। तो आप डाल दोगे हेडिंग क्षैतिज, क्षैतिज घटक में। देखो आप क्षैतिज घटक में देख रहे हो ई वन और ई टू की दिशाएं आपस में कैसी हैं, बराबर हैं, मतलब एक जैसी हैं। ये भी बाहर की ओर है और ये भी कहाँ की ओर है, बाहर। अब जब दोनों बाहर की ओर हैं तो ये दोनों क्या होंगी, जुड़ जाएंगी, दोनों क्या होंगी, जुड़ जाएंगी, मतलब प्रभाव जो है इनका बढ़ जाएगा। क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। चलो क्षैतिज घटक में, क्षैतिज घटक में ई वन कॉस थीटा बा ई टू कॉस थीटा की दिशा समान है तब, तब परिणामी, परिणामी तीव्रता, परिणामी तीव्रता क्या हो जाएगी, ये दोनों आपस में कैसी होंगी, जुड़ जाएंगी। तो ये आपका E one cos theta plus E two cos theta, ठीक है। इन पे सब पे आप वेक्टर लगा देना क्योंकि ये सदिश राशि, ठीक है, ई वन कॉस थीटा और ई टू कॉस थीटा, क्योंकि ये एक ही दिशा में है ना, तो ये दोनों क्या होंगी, जुड़ जाएंगे। अब आपको क्या करना है, अब आपको क्या करना है, देखो ई वन की वैल्यू किसके बराबर है, ई टू की वैल्यू है के बराबर है, तो ई टू की जगह आप क्या रख दो, ई वन रख दो, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा ई, ये तो आपका ई वन कॉस थीटा और इसकी जगह हम क्या रख देंगे, ई टू की जगह हम क्या रख देंगे, ई वन, तो ये भी हो जाएगा E one sorry E one cos theta. Clear हुआ? कोई दिक्कत है? अब जो यहाँ की चीज़ें हैं वो मैं पूरी हटा दे रहा हूँ। क्लियर? चलो ये आप नोट कर चुके होगे। तो इन दोनों को जोड़ दो, ई वन कॉस थीटा और ई वन कॉस थीटा, ठीक है। तो इन दोनों को जोड़ देंगे तो ई बराबर क्या हो जाएगा, two E one cos theta. Clear हुआ? अब आप ई वन की वैल्यू जो है ना वो उठा के रख दो, ई वन की जो वैल्यू है वो आप उठा के रख दो, या फिर आप ई टू की वैल्यू उठा के रख दो, जो आपकी मर्जी वो आप काम कर सकते हो, ठीक है। चलो तो ई वन की अगर हम वैल्यू उठा के रख दें तो क्या हो जाएगी, आप समझो थोड़ा सा, ठीक है। चलो तो यहाँ पर टू ई वन की वैल्यू क्या थी हमारी, ई वन की वैल्यू हमारी क्या थी, one upon four pi epsilon zero, है ना, क्यू था, क्यू अपॉन क्या था, आर स्क्वायर, क्यू अपॉन क्या था, आर स्क्वायर, यही थी ना, यही थी ना, यही थी ना। और यहाँ पर आपका क्या है, ये यहाँ पर आपका क्या है, कॉस थीटा, क्या है, कॉस थीटा। तो ये रहा आपका कॉस थीटा। कोई दिक्कत है मेरे भाई? इतना आप समझ गए हो। चलो अब हम चीज़ों को बढ़ाते हैं आगे। तो दोस्तों ये सब चीज़ें आप समझ गए हो। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट लो, जो आपने ये आपने नोट कर लिया है तो ठीक है, नहीं तो आप इसका स्क्रीनशॉट लो और आप बताओ क्या इतना सब चीज़ें आप समझ गए हो, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छे से यदि आप इतना सब कुछ समझ गए हो तो अब हम ना चीज़ों को आगे बढ़ाते हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट लो लो, अब इसको हटा देते हैं हम, ठीक है। चलो इसको हमने हटा दिया, हमने देख लिया सब कुछ चीज़ें, बीपी क्या है, एपी के बराबर है, सब कुछ हमने ये चीज़ें देख ली है ना। चलो अब यहाँ समझो, यहाँ चीज़ों को समझो, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ चीज़ों को आपको समझना होगा, ठीक है। चलो हमें क्या समझना है, हमें ये समझना है कि देखो यहाँ पर आपका जो कॉस थीटा है, ये जो आपका अलग से यहाँ पर दिया है, इसको हमें यहाँ से हटाना है। तो इसको हटाने के लिए हमें क्या करना होगा, इसको हटाने के लिए हमें क्या करना होगा, आपका ये जो त्रिभुज दिख रहा है ना, ये वाला, इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, पाइथागोरस प्रमेय लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको आप समीकरण नंबर तीन दे दो, क्या दे दो, तीन दे दो। पहले आप कॉस थीटा की वैल्यू <coughs> निकालो, कॉस थीटा की वैल्यू निकालो, क्लियर है। चलो तो निकालते, यहाँ आर स्क्वायर नहीं लिखना था मेरे भाई, सॉरी मिस्टेक हो गया मुझसे, है ना, आर स्क्वायर यहाँ पर नहीं लिखना था, आर स्क्वायर यहाँ पर नहीं लिखना था, ठीक है। चलो क्या लिखना था वो देखो इधर, यहाँ देखो आप समझो, देखो ए, क्या था, बीपी स्क्वायर था ना, बीपी स्क्वायर, ये थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है मुझसे, है ना, आप सुधार सकते हो, ठीक है, बीपी स्क्वायर, ओके। चलो अब देखो कॉस थीटा की वैल्यू निकालनी है तो आप क्या लिखोगे, आप त्रिभुज त्रिभुज बी ओ पी में लिखोगे, त्रिभुज बी ओ पी में, बी ओ पी में, ठीक है। पाइथागोरस प्रमेय लगा दोगे तो ये आपका कर्ण है, ये लंब है और ये क्या है, आधार। तो कर्ण क्या है, बी पी, ठीक है, कर्ण बी पी का स्क्वायर बराबर लंब क्या है, ओ पी का स्क्वायर, आधार क्या है, ओ बी का स्क्वायर, ओ बी का स्क्वायर। क्लियर। चलो अब आपको देखो पता ये पूरी दूरी क्या है, टू एल है, तो ये आपकी एल होगी और ये आपकी एल होगी, ठीक है। चलो बी पी की वैल्यू नहीं पता, ओ पी की वैल्यू कितनी है, आर, तो इसकी जगह आप क्या रख दो, इसकी जगह आप रख दो आर स्क्वायर, ओ बी की वैल्यू कितनी है, एल, तो ये रख दो एल स्क्वायर, ठीक है। तो ये बी पी स्क्वायर बराबर ये आ गया, ठीक है, बी पी स्क्वायर बराबर आ गया। अब यदि मैं यहाँ से बी पी की वैल्यू निकालूं, किसकी वैल्यू निकालूं, बी पी की वैल्यू निकालूं, तो ये स्क्वायर हट जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा बी पी बराबर अंडर रूट आर स्क्वायर और ये एल स्क्वायर। ये किसकी वैल्यू निकल के आ गई, बी पी की वैल्यू निकल कर आ चुकी है, ठीक है। चलो हमें क्या निकालना है, कॉस, हमें क्या निकालना है, कॉस। तो यहाँ लिख दोगे किंतु कॉस थीटा बराबर क्या होता है, बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण। आधार बटे क्या होता है, कर्ण होता है। आधार बटे जब कर्ण ये चीज होती है तो आधार क्या है, आधार क्या है, ये आधार क्या है, ए मतलब एल, तो ये है आपका एल, क्या आ गया एल। कर्ण ये है बीपी, और बीपी की वैल्यू कितनी आ गई है, बीपी की वैल्यू आ गई है ये, कितनी आ गई है, ये आ गई है। क्लियर। तो यहाँ पर आप समझो तो अंडर रूट आर स्क्वायर और ये एल स्क्वायर, ठीक है। तो ये अपनी कॉस थीटा की वैल्यू एल, कॉस थीटा की वैल्यू एल बटे एल बटे अंडर रूट आर स्क्वायर और एल स्क्वायर ये आ चुकी है। और यहाँ से हमें बीपी की वैल्यू चाहिए तो बीपी स्क्वायर की वैल्यू हमारी ये आ चुकी है, कोई दिक्कत है नहीं है, ठीक है। तो आप यहाँ पर लिखोगे कॉस थीटा व बीपी, बीपी स्क्वायर का, थोड़ा सा मेरे भाई डिफिकल्ट हो सकता है, थोड़ा सा डिफिकल्ट तो नहीं कह सकते, डिफिकल्ट नहीं है चीज़, बस समझने के ऊपर डिपेंड है, थोड़ा सा लेंदी चीज़ है, थोड़ी बड़ी चीज़ है, बस इतना आपको याद रखना है, ठीक है, मान रखने पर। बट आपको ये कंप्लीट तो करना पड़ेगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीज़ हो रही है, ठीक है। चलो तो रख दो, है ना, ये है ना, तो ये आपका रहा ई वन, वेक्टर लगा के चलो, सब पे वेक्टर लगा के चलो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। चलो ये अपना रहा two one upon four pi epsilon zero, epsilon zero, यही हुआ ना, एप्सिलॉन जीरो, ठीक है। चलो ये क्यू अपॉन क्या रहा, आ, क्यू है ना, क्यू यही है ना, बी पी स्क्वायर जो है ना इसका मान रखो, बी पी स्क्वायर का मान क्या है, R square plus L square, तो ये R square plus L square, ठीक है। चलो अब कॉस थीटा की वैल्यू हमने क्या निकाली, ये, तो ये L upon under root R square plus L square, ऐसा ही लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलो अब थोड़ा चीज़ों को सॉल्व करो, क्या करो, जो है आपका ये क्यू ये रखा है और टू जो है ना वो एल के पास लेके आओ, किसके पास लेके आओ, एल, ठीक है। मतलब आप देखो ये आपका रहा one upon four pi epsilon zero, same रहा, ठीक है। ये आपका क्या रहा, आर स्क्वायर और एल स्क्वायर, ठीक है। और ये जो है ना, जो अंडर रूट है इसको आप रूट में बदल दो, है ना। तो यदि इसका अंडर रूट हटाएंगे तो ये आर स्क्वायर और ये एल स्क्वायर की पावर क्या हो जाएगी, एक बटे दो हो जाती है, है ना, ठीक है। अब ऊपर हमें क्या देखना है, ये क्यू लिखो आप पहले, क्यू, और जो टू है उसको एल के साथ लिखो, तो Q into two L. Clear हुआ। चलो अब चीज़ों को समझो यहाँ पर। अब थोड़ा सा और आपको समझना है, थोड़ा सा आपको क्या समझना है कि देखो आपको पता है विद्युत द्विध्रुव पी बराबर क्या होता है, क्यू इंटू टू एल होता है, बिल्कुल होता है, कोई दिक्कत नहीं है। और आपको पता है जब आधार समान हो तो घातें क्या होती हैं, जुड़ जाती हैं। इसकी घात क्या है, एक है, और इसकी घात क्या है, एक बटे दो। मतलब एक बटे दो और एक को हम सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, तीन बटे दो आएगा। कितना आएगा, तीन बटे दो आएगा। तो ये आपका तीन बटे दो हो जाएगा। तो इधर समझो, ये one upon four pi epsilon zero, इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, पी, ये लिख दिया पी, और ये घातें जुड़ जाएंगी तो आर स्क्वायर और एल स्क्वायर को हम एक ही बार लिखेंगे, इसकी घात क्या कर देंगे, तीन बटे दो, तीन बटे दो। इतना समझ गए, इतना समझ गए। देखो एक एक चीज़ को समझना पड़ेगा, थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है, आप एक बार समझ जाओगे फिर आप अगेन करके देखोगे तो आपसे बन जाएगा बहुत अच्छे से, ठीक है। आप क्या कर दो, किंतु अब आप क्या करो, जो एल है क्या थी, अल्प दूरी थी, क्या थी, टू एल क्या थी, अल्प दूरी, और जब टू एल का हमने आधा कर दिया तो और भी ज़्यादा अल्प बचा। मतलब क्या है, किंतु आर जो स्क्वायर है इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा बड़ी है किससे, एल स्क्वायर से, है ना। तो आर की तुलना में एल का मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, जीरो। तो एल का मान हम क्या रख देंगे, जीरो रख देंगे। जब हम जीरो रखेंगे, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ ई वन नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ भी ई वन नहीं आएगा, क्योंकि हम क्या निकाल रहे हैं, ई निकाल रहे हैं, तो यहाँ सब क्या आना चाहिए, ई आना चाहिए, ठीक है, ई आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ ई आएगा, थोड़ी बहुत मिस्टेक हो जाती है, ये कोई मिस्टेक नहीं होती, बाकी आप सुधार लो इसको, है ना, सॉरी सॉरी ई, है ना। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon zero, ये आपका पी रहा। और ये देखो, ये यहाँ पर देखो, ये जो हम जीरो रख देंगे तो यहाँ पर क्या बचेगा, केवल आर स्क्वायर, है ना, जीरो रख देंगे, और इसकी घात क्या है, तीन बटे दो, तो तीन बटे दो, ठीक है। दो से दो कैंसिल बच जाए हो जाएगा, तो आर की घात कितनी आ जाएगी, तीन ही आ जाएगी। और जब आर की घात तीन ही आ जाएगी तो फाइनल हम आंसर यहाँ लिख रहे हैं, तो फाइनल आंसर हमारा क्या आने वाला है, ई वेक्टर बराबर one upon four pi epsilon zero, ये पी और ये आर की घात क्या आ जाएगी तीन, और ये मात्रक देना न्यूटन बटे कूलम, क्योंकि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक यही है। तो ये फाइनली हमारा आंसर आ गया, यही हमारा फाइनल आंसर है। तो थोड़ा सा समय लगा, थोड़ा सा समय लगा, बट क्यों लगा कि चीज़ों को हमने समझा, हमने कोई चीज़ सस्पेंस में नहीं रखी कि यार ये क्या होता है, इस बीच में ऐसा घुमा दिया, नहीं, ऐसा नहीं किया। हर एक चीज़ को हमने समझाया, क्लियर किया, है ना। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम है तो एक बार वीडियो को फिर से अगेन देखोगे ना तो हर एक चीज़ आपको समझ में आ जाएगी, हर एक चीज़ आप समझ जाओगे। तो ऐसा ही आपको करना है, कुछ मेहनत तो आपको करनी होती है मेरे भाई, ठीक है। चीज़ों को समझो, समझाया हमने, एक बार खुद करके देखो, बन जाएगा, ठीक है। चलो तो फिर I hope video अच्छा लगा होगा, मज़ा आया होगा। दिल से वीडियो को लाइक करो, अपने सभी फ्रेंड सर्कल में वीडियो शेयर कर दो, सभी के लिए इस वीडियो शेयर करो। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much, tata bye bye, जय हिंद।